नमस्कार देशी सी किच्छा चैनल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है हमारे सरीर में जितने भी अंग है उन सब का अपनी अपनी जगे एहम किर्दार होता है हमारे सरीर पर पाई जाने वाले अंग बाल, त्वचा, आंखे, होट या फिर नाखुन सभी महतव पुरुन होते हैं इन सब का सुन्दर होना आदमी के व्यक्तितव को निखारता है तो आईए आज हम बात करेंगे नाखुनों के बारे में क्या आपके नाखुन बार-बार बीच से टूट रहे हैं, नाखुनों की परते बन रही है या नाखुन पीली हो गई है, उनमें दरारे आ गई है ऐसे नाखुन देखने में बहुत भद्दे लगते हैं जिसको लंबे नाखुनों का शौँख है और इस तरहें बार-बार नाखुन तूट रहे हैं तो उसे बहुत बुरा लगता है, मन दुखी हो जाता है ये सब आपके सरीर में कोई कमी की वज़े से होता है तो आपको गबराने की जरूरत नहीं है मैं आपको कुछ ऐसे टिप्स बता रही हूँ जो आपकी इस समस्या से छुटकारा दिलाएंगे यदि आप लंबे समय तक नाखुनों को गिल्दा रखते हैं या फिर सरफ का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं तो आपके नाखुन ज्यादा टूटेंगे ज्यादा नेलपेंट लगाने से भी नाखुन खराब होते हैं पतली और लगातार टूट रहे नाखुनों की वज़ें विटामिन, प्रोटीन, और खनीस की कमी भी हो सकती है तो चलिए जानते हैं अपने नाखुनों को सुन्दर, स्वस्त, वेचमकदार कैसे बनाए अपने डाइट में विटामिन C, वेफोलिक एसिड ज्यादा ले पोश्टिक भूजन करें, खूब पानी पिए एक गिलास पानी में आदा निम्बू का रस रोजाना पिए को काट कर या तो आदा निम्बू ले लो, या फिर निम्बू का छिलका, उसे अच्छी तरह मसाज करें या फिर लसुन होता है उसके एकली को छिलकर वो भी नाखुनों पर रगड़ें ये दो नुस्तियां इसमें से जो भी आपको अच्छा लगे, वो एक कर लेना फिर रात को सोने से पहले एक कटोरी में पानी लेकर इसमें चुटकी भर बैकिंग सोडा मिलाएं और पांच मिनट तक अपने नाखुनों को डुबो कर रखें, फिर अच्छी तरह साप कर लें और तोलिये से पोंच कर नाखुनों को सुका कर लें बाद में नारियल या जैतुन के तेल से अच्छी तरह मालिस करें एक नाखुन पर दो बोन तेल की टपकानी है और एक नाखुन पर कम से कम एक मिनट तक मसाज करना है तो आपके नाखुन बहुत चमकदार वे मजबूत हो जाएंगे अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई है तो सहिलियों वेपिरिये जनों के साथ शेर करना ताकि वो भी इसका लाब उठास के धन्यवाद